तो इस वीडियो में जो हम हीरो आईएसएल का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Jamshedpur FC versus North East United FC के बीच। मैच का वेन्यू होगा न्यूट्रल गोवा। शाम को 7:30 पीएम पे मैच स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों बात करें जमशेदपुर एफसी और नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी की, फिलहाल जो जमशेदपुर एफसी है उन्होंने न्यू सीजन में बहुत अच्छा स्टार्ट किया था, बट लास्ट के दो तीन मैचेस उनके उतने अच्छे नहीं गए। स्टिल अभी वो आप देखेंगे सिक्स पोजीशन में, नौ में अपने तीन मैचेस जीते हैं, चार ड्रॉज हैं, दो लॉसेज हैं, अच्छे चौदह गोल मारे हैं, सिर्फ दस गोल उन्होंने कंसीड किया और थर्टीन इनके पॉइंट हैं। और आप देखेंगे ना, अगर आज जमशेदपुर यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड को हरा देती है, सीधे सीधे वो टॉप थ्री में पहुंच जाएंगे। तो जमशेदपुर के लिए एक इंपॉर्टेंट मैच होने वाला है और आपको लगेगा पॉइंट्स टेबल में सिक्स पोजीशन में, लेकिन अगर आप यहाँ पे टॉप सेवन टीम्स के बीच में पॉइंट्स डिफरेंस देखेंगे तो बहुत क्लोज है गैप। आप देखिए एक एक दो दो पॉइंट का डिफरेंस है, तो एक मैच भी, एक अच्छा मैच भी इन टीम्स की पोजीशनिंग दो या तीन पायदान ऊपर कर सकता है। बात करें नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड की, सीजन अच्छा नहीं जा रहा है, एवरेज सा सीजन रहा है, बट ये टीम बहुत अनप्रिडिक्टेबल साइड है। ये कमजोर से कमजोर साइड से तो हार जाएगी, लेकिन कभी कभी ये बड़ी से बड़ी टीम को हरा देगी या उनके अगेंस्ट ड्रॉ खेल जाएगी। तो ये टीम को कभी भी हम भरोसा नहीं कर सकते कि आज कैसा रिजल्ट प्रोड्यूस करेगी। अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट ये टीम प्रोड्यूस कर सकती है। फिलहाल नॉर्थ ईस्ट टेंथ पोजीशन में, नौ में दो जीती है, दो ड्रॉज है, पांच लॉसेस हैं, अच्छे तेरह गोल मारे हैं, बट इनकी प्रॉब्लम क्या है ना, डिफेंस में इनकी प्रॉब्लम है। One of the worst defence है इनका लीग में। उन्नीस गोल नौ मैचेस में कंसीड कर चुके हैं और आठ इनके पॉइंट है। और आप यहाँ पे भी देखेंगे अगर आज नॉर्थ ईस्ट सरप्राइजिंगली जमशेदपुर को हराती है, ये भी यहाँ पे देखेंगे आप ऊपर चले जाएगी दो तीन पोजीशन ऊपर। तो देखा जाए दोनों टीम के लिए मैच इंपॉर्टेंट होगा अगर इनको अपनी पोजीशनिंग सुधारनी है। बाकी रिसेंट फॉर्म वगैरह दिखाता हूँ तो जमशेदपुर की रिसेंट फॉर्म आप देखिए अच्छी नहीं चल रही है। लास्ट तीन मैचेस उनके उतने अच्छे नहीं गए। गोललेस ड्रॉ बेंगलुरु से है, वन वन ड्रॉ केरला ब्लास्टर से है, और पिछले मैच में तो एक वन नील नैरो मार्जिन से चेन्नई एफसी से हार गए। और लास्ट तीन मैचेस में सिर्फ उन्होंने एक ही गोल स्कोर किया है। बात करें यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड की, इनकी रिसेंट फॉर्म थोड़ी अनप्रिडिक्टेबल सी टीम है जैसा मैंने कहा। तो आप देखेंगे टू नील से इन्होंने एससी ईस्ट बंगाल को हराया, उसके बाद एक टफ फाइट दी एटीके मोहन बगान को, इन्होंने एटीके मोहन बगान ने इनको थ्री टू से हराया। और पिछले मैच में तो इन्होंने मुंबई सिटी एफसी जैसे टफ अपोनेंट के अगेंस्ट एक थ्री थ्री ड्रॉ करा। तो देखा जाए ये टीम्स लगभग हर मैच में स्कोर कर रही है, बट ये बहुत ज़्यादा गोल्स भी कंसीड कर रही है अच्छे क्वालिटी अटैक के अगेंस्ट। फिलहाल आज मैं बैक कर रहा हूँ जमशेदपुर को कि आज वो वापस विनिंग वेज में आएंगे, क्योंकि लास्ट तीन मैचेस में उनके ड्रॉज और लॉसेस ही हैं, विक्ट्री नहीं है। उससे पहले लगातार आप देखना या तो वो जीत रहे थे या ड्रॉ कर रहे थे। तो आज अगर किसी एक टीम को स्लाइटली बैक करना होगा, मैं जमशेदपुर एफसी को करूंगा। ऑल्दो मैंने कहा नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एक बहुत अनप्रिडिक्टेबल साइड है, ये किसी भी अपोनेंट को कभी भी सरप्राइज कर सकती है, तो ये भी यहाँ पे एक इनको हराने में केपेबल है। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग स्मॉल लीग में स्लाइट फेवरेट जमशेदपुर एफसी होने वाली है। बट मैं जो ग्रैंड लीग टीम्स पोस्ट करूंगा उसमें मैं कुछ कॉम्बिनेशन नॉर्थ ईस्ट फेवर के भी ले आऊंगा, कुछ कॉम्बिनेशन जमशेदपुर, कुछ वन वन टू टू और जीरो जीरो ड्रॉ वाले जरूर पोस्ट करूंगा लाइनअप आने के बाद। तो फिलहाल प्रोबेबल लाइनअप पे हम आते हैं। उससे पहले फिर यही चीज़ रिमाइंड दिला दूं, इस मैच की आठ ग्रैंड लीग और एक final small league team lineup आने के बाद मिलेगी आपको हमारे Telegram Channel में। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी थ्री हंड्रेड के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले हम बात करते हैं जमशेदपुर एफसी की। तो जमशेदपुर एफसी यहाँ पे मेरे अकॉर्डिंग स्लाइट फेवरेट होने वाली है, तो मैं इनके थोड़े ज़्यादा प्लेयर पिक करूंगा स्मॉल लीग में, यानी कि छः या सात प्लेयर में जमशेदपुर एफसी के पिक करूंगा और अपोनेंट के पिक करूंगा चार या ज़्यादा से ज़्यादा पांच प्लेयर्स। तो फिलहाल जमशेदपुर एफसी के लिए कोमल ठटाल डाउटफुल है, इनकी इलेवन हम देखते हैं। रहनेश टीपी इनके गोलकीपर होने वाले हैं, चार इनके डिफेंडर होंगे ललदियाना रेंटलाई, नरेंद्र गहलोत, पीटर हार्टली और रिकी लालम मावा। फिलहाल किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा ना, स्लाइटली मैं यहाँ पे जमशेदपुर को करूंगा बिकॉज नॉर्थ ईस्ट बहुत अनप्रिडिक्टेबल साइड है, किसी मैच में वो तीन चार गोल मार देंगे और किसी में वो गोल ही स्कोर नहीं करेंगे, ऐसी टीम है। तो उनके मेरे को अटैक पे कंसिस्टेंसी पे भरोसा नहीं है, मतलब अटैकर्स में उनकी क्वालिटी है बट कंसिस्टेंट नहीं है, हो सकता है आज एक ब्लैंक कर दे हो। तो फिलहाल के लिए मैं थोड़े ज़्यादा डिफेंडर यहाँ पे जमशेदपुर के पिक करूंगा, ऑल्दो इनके भी मैं उतने पिक नहीं करूंगा, मैं टोटल तीन ही डिफेंडर पिक करूंगा दोनों टीम से मिला के, दो मैं जमशेदपुर के पिक करूंगा प्लस वन मैं यहाँ पे पिक करूंगा जो थर्ड डिफेंडर होगा नॉर्थ ईस्ट का, या आप तीनों जमशेदपुर के पिक कर सकते हैं फिलहाल, क्योंकि दोनों टीम में मिडफील्ड और अटैक में ज़्यादा क्वालिटी है एज कंपेयर टू डिफेंडर्स। अभी के लिए अगर मैं मिनिमम दो डिफेंडर पिक करूंगा तो मेरी टॉप टू चॉइस रहेंगे पीटर हार्टली जो इनके कैप्टन है और रिकी लाला माविया जो लेफ्ट बैक पोजीशन से अभी तक अच्छा कर रहे हैं। हार्टली आपको कभी भी रैंडम हेडेड गोल लगा के दे सकते हैं। जब भी आप देखना Greg Stewart corner free kick लेते हैं तो वो हार्टली को ही टारगेट करते हैं बिकॉज ये हेडर्स में बहुत सॉलिड है, ऑलरेडी दो हेडेड गोल है इस सीजन और डिफेंडिंग भी अच्छी करते हैं, पासिस करते हैं। बाकी रिकी ने भी अभी तक अच्छा किया है, ठीक ठाक डिफेंसिव ऑफेंसिव कंट्रीब्यूशन दिए हैं, तो ये मेरी टॉप टू चॉइस है। अगर मेरे को तीन पिक करना है मैं जाऊंगा थर्ड चॉइस लालदियाना रेंटलाई के साथ जो डिसेंट है defensive offensive wise. Last choice मेरी नरेंद्र गहलोत रहने वाले हैं। अगर मेरे को दो पिक करने में मैं हार्टली और रिकी को पिक करूंगा। फिलहाल जितेंद्र सिंह जीतू ठीक ठाक कर रहे हैं लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छे फैंटेसी पॉइंट भी नहीं दे रहे, तो अभी के लिए मैं इग्नोर कर रहा हूँ। एलेक्स लीमा मस्ट पिक रहेंगे, ये मिडफील्ड माइस्ट्रो है, ये हर मैच में लगभग बीस से पच्चीस से पॉइंट दे रहे हैं अपनी डिफेंसिव एबिलिटी से, चांसेस वगैरह थोड़े बहुत क्रिएट कर रहे हैं, पासेस कर रहे हैं, तो लीमा एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेंगे और सिलेक्शन भी आई है तो मेरे अकॉर्डिंग तो मस्ट पिक रहेंगे मिडफील्ड सेक्शन में। अब जो दूसरा मस्ट पिक प्लेयर रहेगा वो है इस टीम का टेलिस्मैन लीडर ग्रेग स्टीवर्ट। ये इस टीम का बेस्ट प्लेयर है, ऑलरेडी पांच गोल चार असिस्ट कर चुका है और मोस्ट ऑफ द गोल या गोल्स में ग्रेग स्टीवर्ट का कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन रहता है। तो इस मैच में एक default captaincy option Greg Stewart रहने वाले हैं। और अब तो क्या है ना, वास्कस जो इनके पिछले सीजन तक टेलिसमैन थे वो क्लब छोड़ के जा चुके हैं अभी मिड ट्रांसफर विंडो में चेन्नई एफसी में वापस, तो हाई चांसेस है पेनाल्टी टेकर भी ग्रेग स्टीवर्ट होने वाले हैं। कॉर्नर किक फ्री किक तो ये लेते ही हैं, तो ग्रेग स्टीवर्ट इस मैच में एक डिफॉल्ट कैप्टनसी ऑप्शन रहेंगे। और आज ये ड्यू है बिकॉज लास्ट मैच में इनका गोल नहीं आया, तो यहाँ पे मेरे को आज ये ड्यू लग रहे हैं, तो मेरे अकॉर्डिंग आज ग्रेग स्टीवर्ट का गोल आ सकता है। तो ग्रेग स्टीवर्ट हो गए, लीमा हो गए, दो मस्ट पिक प्लेयर रहने वाले हैं। अब जो दो इनके वाइड प्लेयर है बोरिस सिंह थांगजाम और ऋत्विक दास, स्मॉल लीग में तो रिकमेंड नहीं करूंगा, ग्रैंड लीग पिक होंगे, बट स्टिल किसी एक टीम का एक प्लेयर को आप कंसीडर कर सकते हैं, वो है बोरिस सिंह थांगजाम। अभी तक अच्छा करा है इन्होंने, इनके पास स्किल्स वगैरह अच्छे दिखे, पोटेंशियल दिखा है, बट फाइनल थर्ड में लैक कर रहे हैं, लेकिन हो सकता है आज क्या पता थोड़ा सा रैंडम गोल मार दे, तो एक जीएल पिक तो हो गई, मे बी स्मॉल लीग में कंसीडर कर सकते हैं। बाकी ऋत्विक दास भी एक जीएल पिक होने वाले हैं, बट इन दोनों का ऐसा भी है ना, अगर मैच अच्छा नहीं जा रहा तो इनको सब्स्टिट्यूट भी किया जा सकता है, इस वजह से मैं स्मॉल लीग में डायरेक्ट रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। एक प्लेयर जिनसे बहुत बहुत एक्सपेक्टेशन थी लेकिन अभी तक तो हर मैच में लगभग डिसअपॉइंट कर रहा है, वो है Jordan Murray. Jordan Murray quality striker है, पिछले सीजन भी इन्होंने केरला ब्लास्टर में थे अगर मैं गलत नहीं हूँ, बहुत गोल्स मारे थे। यहाँ पे इनसे एक्सपेक्टेशन थी, अब तो वास्कस चले गए तो इनको पूरा पूरा मौका भी मिल रहा है, लेकिन लास्ट दो तीन मैचेस अच्छे नहीं गए। बट मैं यहाँ पे जो है ना स्लाइट फेवरेट कर रहा हूँ, फेवर कर रहा हूँ जमशेदपुर एफसी को, तो मैं यहाँ पे एक और बार पॉइंट लूंगा जॉर्डन मरे पे। ऑल्दो ये सेफ नहीं होगा बिकॉज गोल असिस्ट नहीं है, उतने पॉइंट नहीं देते, लेकिन सामने जो अपोनेंट है ना, मतलब नॉर्थ ईस्ट है, उनका डिफेंस उतना अच्छा नहीं है, हर मैच में वो गोल कंसीड करते हैं। तो यहाँ पे क्या है ना, जॉर्डन मरी यहाँ पे आज स्कोर कर सकते हैं और ये भी ड्यू है, तो मेरे अकॉर्डिंग एक बार पॉइंट लेना बनता है जॉर्डन मरी पे, बट आपको सेफ जाना है, इनको पिक मत करना। फिलहाल ये जमशेदपुर एफसी की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीजें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। मस्ट पिक प्लेयर बता देता हूँ जो हंड्रेड परसेंट आपकी टीम में होने चाहिए, एक है ग्रेग स्टीवर्ट, दूसरे है लीमा, थर्ड है पीटर हार्टली, फोर्थ है रिकी। अब डिफेंड में, डिफेंडर्स में आप रेंटलाई पिक कर सकते हैं या आप रहनेश टीपी इनके गोलकीपर पिक कर सकते हैं, बिकॉज दोनों टीम्स ऑन टारगेट लेती है, दोनों जगह से गोलकीपर आपको अच्छे सेव कर सकते हैं। पॉइंट लेना है आप जॉर्डन मरी या बोरिस सिंह थांगजाम जैसे प्लेयर पे पॉइंट ले सकते हैं। फिलहाल ये इनके अभी तक के सीजन के हीरो आईएसएल के स्टैट है। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर रिमाइंड दिलाना चाहूंगा, इस मैच की आठ ग्रैंड लीग और एक फाइनल स्मॉल लीग टीम आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी थ्री हंड्रेड के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम बात करते हैं अपोनेंट जो है नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड की। तो नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड के लिए खासा कमारा आने वाले वाले इंटरनेशनल ड्यूटी में गए। इनकी इलेवन देखते हैं। मिचू इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर है प्रोवर्ट लाकरा, हन्ना सेंटाना, पैट्रिक फ्लॉटमैन और टोंगडोंगो सिंह। फिलहाल संटाना मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड है, बाकी फ्लॉटमैन हो गए, लाकरा हो गए, सिंह हो गए, तीनों डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड है। अभी के लिए इनके डिफेंस में कोई ऐसा स्टैंडर्ड ऑप्शन नहीं है जो कंसिस्टेंट बेसिस में अच्छे फैंटेसी पॉइंट दे रहा है। मैं जो प्लेयर डिफेंडर सेक्शन में लिस्टेड है उनकी बात कर रहा हूँ। स्टिल अगर आपको एक पिक करना है तो मे बी फ्लॉटमैन लाकरा में आप किसी एक को पिक कर सकते हैं। लाकरा एक मैच अच्छा जा रहा है, एक मैच अच्छे डिफेंसिव पॉइंट दे रहे हैं, अगले मैच में फिर नहीं दे रहे, थोड़ा कंसिस्टेंसी में लैक करे, बट डिसेंट डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, टैकल इंटरसेप्शन करते हैं। फ्लॉटमैन उतने डिफेंसिव पॉइंट नहीं देते, लेकिन ये एरियल थ्रेट है। दूसरा इनका सिलेक्शन है 75 76% के आसपास। अब दिक्कत क्या है ना, अब मान लीजिए हमने फ्लॉटमैन पिक नहीं किया, मोस्ट ऑफ द आपका अपोनेंट लाएगा और ये आज रैंडम हेडेड गोल मार गए तो हमारा वहीं पे क्लीन लॉस हो जाना है, बिकॉज मोस्ट ऑफ द आपका अपोनेंट लाएगा फ्लॉटमैन को, तो मे भी ये ज़्यादा सेफ रहेंगे डिफेंस में। आप चाहे लाकरा को भी पिक कर सकते हैं या आप चाहे एक भी डिफेंडर इनका पिक मत करना, आप जमशेदपुर का थर्ड डिफेंडर रेंडलाई पिक कर सकते हैं या आप अपने अकॉर्डिंग कॉल ले सकते हैं। बाकी हन्नान सेंटाना मिडफील्ड सेक्शन में खेलेंगे, मस्ट पिक रहेंगे, विदाउट गोल असिस्ट हर मैच में 25 से 30 पॉइंट दे रहे हैं। बहुत डिफेंसिव एबिलिटी, मतलब टैकल इंटरसेप्शन बहुत करते हैं, पासेस करते हैं और ऑन टारगेट भी लेते हैं। तो हन्नान सेंटाना मेरे अकॉर्डिंग मस्ट पिक रहेंगे मिडफील्ड सेक्शन से। अब दूसरा मस्ट पिक प्लेयर रहेगा जो एक तरीके से डार्क हॉर्स की तरह निकला है इस टीम से, वो है इमरान खान। इमरान खान कौन है? ये बंदा दोस्तों इस टीम का आप एक तरीके से लास्ट 2-3 मैचेस से तो इतना इंप्रेसिव परफॉर्मेंस कर रहा है, इंडियन प्लेयर है। ये पिछले मैच में 2 असिस्ट दे चुका है, ऑल्दो एक असिस्ट लकी था, लेकिन एक क्या डायगोनल बॉल दी थी डेशॉन ब्राउन को। और ये दूसरी बात, कॉर्नर किक ले रहा है, most of the free kick ले रहा है, तो इमरान खान मिडफील्ड सेक्शन में एक बहुत अंडररेटेड पंट पिक आपके लिए रहने वाला है। तो अभी के लिए मैं इनको मिडफील्ड सेक्शन में पिक करूंगा, जिसका इनका जिस तरह का इनका लास्ट कुछ मैचेस से परफॉर्मेंस है। तो इमरान खान और संटाना दो प्लेयर मिडफील्ड से मेरे अकॉर्डिंग इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहने वाले हैं। सहनाज सिंह, प्रज्ञान गोगोई दोनों ने कुछ ज्यादा खास किया नहीं, दोनों को इग्नोर करते हैं, जीएल पिक होंगे। सुहेर इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेंगे, अभी तक इस टीम के one of the best Indian player रहे, 2 गोल 1 असिस्ट कर चुके हैं और विदाउट गोल असिस्ट भी अच्छे पॉइंट देते हैं। बट पिछले मैच में पता नहीं क्या हुआ, इनको हाफ टाइम में निकाल दिया गया था, लेकिन स्टिल सिलेक्शन आई है, तो अभी के लिए मैं सोहेर भी रिकमेंड करूंगा। बाकी डेसॉन ब्राउन की पिछले मैच में हैट्रिक आई है, इस टीम के टेलिस्मैन है, 4 गोल 1 असिस्ट कर चुके हैं और पेनाल्टी टेकर भी यही है, तो डेशॉन ब्राउन भी मस्ट पिक रहेंगे। अगर आप नॉर्थ ईस्ट फेवर कर रहे हैं या आपको लग रहा है 1-1 2-2 का ड्रॉ होगा, आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। अब एक प्लेयर है कुरियर, अगर इनको भी करना है ना तो आपको जॉर्डन मरी को ड्रॉप करना पड़ेगा। जैसा मैंने कहा जॉर्डन मरी पे मैं पंट लेने वाला हूँ, इस वजह से कुरियर के लिए स्पॉट नहीं है, बिकॉज फॉरवर्ड में ना मैं ग्रेग स्टीवर्ट ड्रॉप करूंगा ना मैं डेशॉन ब्राउन ड्रॉप करूंगा, ये दोनों मेरे फॉरवर्ड सेक्शन से मस्ट पिक रहेंगे। एक स्पॉट है उसके लिए दो प्लेयर्स हैं, एक है कुरियर, दूसरा है जॉर्डन मरी। सेफ कुरियर रहेंगे, उसका रीजन है ये विदाउट गोल असिस्ट भी अच्छे पॉइंट देते हैं, बिकॉज ये most corner kick free kick वगैरह शेयर करते हैं इमरान खान के साथ और ये ठीक ठाक डिफेंसिव पॉइंट भी देते हैं, लेकिन मरी उतने डिफेंसिव कंट्रीब्यूशन नहीं करते, तो सेफ ज्यादा रहेंगे। कुरियर आपको पिक करना है, बट मैं यहाँ पे ट्रस्ट करके मरी को पिक करूंगा इस मैच में, तो ये मेरा हल्का सा रिस्क रहने वाला है। तो ये नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड की प्रोबेबल 11 थी, लगभग सभी चीजें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। यहाँ के मस्ट पिक प्लेयर है संटाना हो गए, ब्राउन हो गए और सुहेर हो गए। मेरे अकॉर्डिंग ये तीन प्लेयर आपकी टीम में होने चाहिए। बाकी इमरान खान एक अच्छे ऑप्शन है, डिफेंस में फ्लॉटमैन लाकरा में किसी एक को पिक कर सकते हैं, मीचू गोलकीपर को पिक कर सकते हैं। फॉरवर्ड में अगर आप वहां पे मेरी तरह पॉइंट ले रहे जॉर्डन मरी पे तो आप कुरियर पिक कर सकते हैं। बाकी ये इनके अभी तक के सीजन के हीरो आईएसएल के स्टैट है। अभी के लिए जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक स्लाइटली टू वन बैक करके जमशेदपुर एफसी विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ। दूसरी मेरी एक टू टू ड्रॉ की, ऑल्दो मैच किसी भी साइड जा सकता है। तो ये मेरी डेमो रेफ टीम है। रहनेश टीपी जमशेदपुर के मैंने गोलकीपर लिया, आप चेंज करके इनको मिचू ले सकते हैं नॉर्थ ईस्ट के। बाकी यहाँ रिकी लाला माविया है, पीटर हार्टली और पैट्रिक फ्लॉटमैन है, इनके प्लेस में आप लाकरा ले सकते हैं या आप ले सकते हैं third defender of Jamshedpur FC. यहाँ मैंने लीमा लिया है, जॉर्डन मरी पे पढ़ लिया और ग्रेग स्टीवर्ट जो मेरे कैप्टन है, डेशॉन ब्राउन मैंने पिक किया, हन्नन सेंटाना पिक किया, सुहेर और मैंने पिक किया अंडररेटेड प्लेयर इमरान खान। फिलहाल कैप्टन सेफ ग्रेग स्टीवर्ट ही रहेंगे। अगर आप जमशेदपुर को फेवर कर रहे हैं, आप मरी लीमा जैसे प्लेयर या डिफेंस में हार्टली जैसे प्लेयर को वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। अगर आपको लग रहा है अपोनेंट भी मारेगा या आप नॉर्थ ईस्ट फेवर कर रहे हैं, आप ब्राउन को कैप्टन वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। बाकी जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी विद आठ ग्रैंड लीग टीम आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।